राजू पार्तम दे पुस्तक लता मुगेशकर इक जीवनी दा चोथांग है नौशाद दा योग दा जे आशा पॉस ले दी सज्जात हुसेन ले कोई होंद नहीं सी तो नौशाद अली दे रिकार्डिंग रूंज दिखाई नहीं सी दें दे असल च लता दी सहाइता तो बिना हिंदोस्तानी पिठ वर्ती द्रिश विच शामल होन दे पूरे छे सालां बाद उनीसो चुरंजा विच आशा नौशाद ने गीत ले लिया ये उदो वाप्रिया जदो नौशाद महबूद दी अमर ले संगेत त्यार कर रहा सी के लता दिमार हो गए उस वेले लतानू साइनसी तकलीफ बार-बार हो रही सी ते जिस कारणों कई सालां तक अपणी मर्जी मतावक रिकॉर्डिंग रद कर दी रही सी स्वेल नू उठषन मगरों ही लतानों पता लगदा सी के साइनस कारणू दा सेर के ना पारी है जे उपज़ तरफी सदी फिट भी होवे तावी हो उस दिन दे रिकॉर्डिंग रद कर दन दे सी क्योंकि उस सोफी सदी तो का टविच विश्वास नहीं सी रख दी संगीत निर्देशक दिया ना बेंतियां दा कोई असर नहीं सी हुंदा जे उस वेले तक अमर दी रिकॉर्डिंग दोरान अजय गीता रही चंगा परबाब चड़िया सी कि जमी के ना मिलता गम तो बरबादी के अफसाने कहां जाते निमी उते फिल्मॉन ली जाने वाले से मुलाकात ना होने पाई मदुबाला ते फिल्मॉन ली उमंगों को सकी पी पी की नगरिया कैसे ले जाओ निमी ली ना शिकवा है कोई ना कोई गिला है मदुबाला ले, उड़ी उड़ी च्छाई घटा जीया लहराई ने मीले, तेरी सदके बलं ना कही कोई गम मदुबाला ले, ते खामोश है खेवन हार मेरा ने मीले अमर ले, इस सात तो ना गायक संगीत कार जोड़ी दे सिखर दियां तो ना सन, इना नो लता नो शादियां ना दा ना दिता जान दा ये गीत महबूब खानवलों चित्वी ते फिल्माई कहानी अमर दा अंग सन, ये जया विशासी जेस्ट मुहम्मद रफीदी प्यारवी इनसाफ का मंदर है ये भगवान का घर है ने, साड़े मनाच कार कार जाना से जेस्वेच स्कील दे लिखे इस गीत रहीं, अमर दा रोल कार रहे दलीप कुमार ने निम्मी ते मदुबला विचाले चोन करन लें, अपनी जमीर नू को टोचणा सी जेरे दो गीत हाले रिकार्ड करने रंदे सन, वो दोवे निम्मी उतिफल माये जाने सन के लता बिमार होगी इसलिए बहुत बेदली नाल नौशाद ने आशाब उसले नू बुला पेजिया फिर भी इस गाईका ने नौशाद ले गाई अपने पहले गीत निम्मी लई सारा जोर ला देता एक बात कहूं मेरे पिया सुन ले अमर तू एक खुब के गीत गाया सी, फिर भी लगदा सी के किते कोई कमी खटकदी है ये पावना आशाब लो नौशाद ले गाई गीत दूसरे गीत निम्मी लई ही राधा के प्यार क्रिशन कनहाई विच वी रड़कदी सी अमर ते करीब पंद्रा साला मगरू मैं नौशाद ने कुछ है कि शमशाद बेगम देखात में मगरू उधे रिकार्डिंग रूम जो सिर्फ ते सिर्फ लटा दाई दाखला क्यों सी मैं जानना चौंदा सी कि लटा थी आशाब इचकार बड़ा फरक की है मौशाद ने किया आशाद में वो बात नहीं है जो लटा में है पर जदो मैं पुछ है कि आशाद यवास्ट किस गल्दी अनहूंद है तर मौशाद अली दे मौँ इस साच निकली गया कि जो ओ आशाबारे सोचदा सी उनकी आवास में से आज तक बजारू पन नहीं गया मैं इस बियान नूच अपना जरूरी समझेया तेस तरह नल हंगामा हो गया मैं उस वेले जनेव पाके पूझा कर रहे हैं सी जदो उस वेले नौशाद दी बजारू पन वाली गल्द चपी नौशाद ने पुछे हैं मैं पुछे था कि तुने की लिखा हैं तु एक गल लिख देती के जड़ी मैं आफ दर रिकॉर्ड कहीं सी इस ते मैं किया पर नौशाद सिंग तुसी नी सी किया कि गल चपन ली नहीं है तो अनुचे ते होएगा कि असी विचार बट अंदरा कर दे रहे सी कि जिनू तुसी बजारू पन कहन देओ उसे नू ओपी नईयर ने आशादी अवास दे सब तो चंगे गोंदे तो औरते गरती है जिस वेले मैं गल चपी उनी सो क्या सी विच उस वेले मैं लिखना पुल गया सां कि लता उस वेले नौशाद ले नहीं गोंदी सी ति आशा हुनता को दी मुख कलाकार बंड चुकी सी इसले आशा ने इस ब्यांदी तरदी दुत्ते जोर देता ते नौशाद वल्लों इस सबंदी किसे के समदा सपश्टी करन अखबार विच दे देता गया से पर बजारू पुणे बारे नौशाद वल्लों पेश कीता नुकता हलेवी बरकरार है ते तुसी जेकर अपनी अवास चे बजारू पुणा शामल नहीं कर सकते ता तुसी हिंदोस्तानी संगीच सफल नहीं हो सकते रतन 1944 जोहर बाई, अमीर बाई वगेरा ले नौशाद ले गायजान दे बाब जूद नौशाद वल्लों दा त्याक करन दा कारने सी कि उना दी आवाजांच बजारू पुणा दा बजारू पन दा असर दिखाई दिन्दा सी नौशाद दा कहना सी, ए शम्षाद बेगम दी आवाज चने सी, कमाल है उधी आवाज किन्ही पारदर्शी सी नौशाद शम्षाद बेगम दा किन्हा रिणी सी, एदा पता उन्मी सो च्याली तो भी लागया सी जदो उन्हें शैन्शा लई, जब उसने गेसू बखराए बादल आया जूमके गाया सी जदो अन्दाज विच नौशाद ने लतानू भी ले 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 ले, उदो भी शम्षाद नजरों ले सी, दिमाग तो ले नहीं सी मैं गाल के नौशाद ने शम्षाद बे गुम दी था, लतानू पहल क्यों देनी शुरू की ती, इस करके कह रहा है क्योंके गाल महत्तपूरन सी क्योंनी दिनी नौशाद पहल करदा सी, ते बाकी दे संगीत का रुस सी नकल करदे सा नौशाद वलों जुबली दर जुबली फिल्मा देते जानकारन, उदी बहुत शान सी जे उदी कोई फिल्म सिल्वर जुबली नहीं हंदी सी, तो गोल्डन जुबली हंदी सी, ते जा फिर प्लाटिनम जुबली लोग कानी कलपना होते एस राही फिलम वपार होते उदाइना कबजा सी के नौशाद दा ना लेंदे सारी डिस्टिब्यूटर मूँ अड़ के बैठ जांदे सा फिलम दे हीरो ते हीरों तो बाद संगीत नौशाद दा ही जेकर होंदा सी पाकिस्तान जानतों पहला मास्टर गुलाम हैदर ने फिलम अस्तान दी श्रही दिप संगीत ली एक लाख रुपए मंगे सान पर उनौप जट्रह जार रुपए उत्ते सबर करना पिया सी नशाद हुन इकलाख रुपए ती होर आर्केस्ट्राले 10,000 रुपए मंगदा ती लेंदा सी सो गोई खोर हैरान कुन शर्त भी लोंदा सी नशाद दी शर्त होंदी सी के फिलम निर्माता नू रिकॉर्डिंग समें हाजर होंदा ता आधिकार होएगा पर गीत रिकॉर्डिंग वेले मू नी खुल लेगा इस वेले तक वह पार चोदी पड़त नी वद गई सी के डिस्ट्रिब्यूटर वेले तक के डिस्ट्रिब्यूटर निर्माता मानू केंदे सान के हर शर्त मन के नशाद नू लैन जदो एगाल साफ हो गई के इस संगीत कार दे संगीत दे सिर्थ ते ए आर काटर दियों फिल्मान नाटक दर्द दिल लगी ते दुलारी सफल होई यहां तर डिस्ट्रिब्यूटर ने अगलियां फिल्मान चे नाटकां दी थान नौशाद देनान उपर मुक्ता देनों वी परवार्ण कर लिया इस तरहां दास्ता ए आर काटर वलो मुजिकल पिक्चर्ज दे बैनर हेट नौशाद नाल जबरी हिस्सेदारी हेट पेश कीती गई ते दास्ता नो लोकांच लोक प्रिया करन ली का जे है ट्रेलर त्यार कीता गया जिस्त दस्या गया सी के नौशाद नौशाद 40 क्रोड में एक ही नौशाद इस सारह कुछ ए दस्तन लिया है के नौशाद दी उस वेले की स्थीती सी जिस वेले ओ लता मंगेश कर दे हाक चो गया सी असी पहले ही देख चुके हैं के शमशाद बेगम दी जानकारी दे बिनाई लतानु के वे नशाद दे निर्देशन हिट दलीब कुमार राजकुपूर दी हिट फिलम महभूब खान दी अंदास्ट मुख गाइका दास्थान हासल कर लिया सी संगीत दे मामले चे फिलमे के मील पत्थर साबत होई इत्थे जथे राजकुपूर कोई भी गीत नहीं सी फिर भी अदाकारी का माल दी सी दलीब कुमार मुकेश दी अवास्ट नौशाद विलूंगवाई चार सो लोग इतना होते खुश नहीं सी कलपना करो के हम आज ने कहीं दिल खो बैठे तू कहें अगर जीवन भर तूटे न दिल तूटे न तूटे न तूटे न ते जूम जूम के नाचूँ आज वरगे गीत साने ए चार सो लोग इत सान जिना ने दलीब कुमार नो 24 साल दी उमर ट्रेजडी स्टार बना देता सी ते यूस अफ दुलीब कुमार दासलीना मुताब के तजर्बा बहुत दिल दुखा हूँ सी फेर भी दुलीब कुमार पूरी तरा नाल संतुष्ट नहीं सी के चार तो ना पूरी तरा ठीक हन हालांके इना नहीं ही अंदास्ट दुखां तक मूड काइम करन वेट सहायता केती सी दुलीब कुमार ने मैंनू दस्या सी पहली बरी जदो मैं सुनेयां तो मैंनू नौशाद दियां इतना बहुत ही सदारन रगी है इस तो भी अग्ये जदो नौशाद ने दस्या क्यों मैं भूब दी उर्दू दी फिलम लेक महराश्ट्री कुडी नू मुख गाइका दे तौरती मुखा दे रहे हन तर दुलीब कुमार होर भी उखा हो गया इस महराश्ट्री कुडी उर्दू विचके में गा सक दिया उन्हें नौशाद नू पुच्चिया पर नौशाद क्योंके दिलीब कुमार नलो सीनियर सी इसली ओधी मर्जी चली डिस्ट्रीबिटर हो दे नाल सांते दिलीब कुमार नू देन वडी रकम भी उना ही ते उर्दू दा मामला उठाया सी उन्हें दिलीब कुमार दी टिपनी तो बाद अपना उर्दू सुधारंदा फैसला कीता सी उस वलों दो बारा इत्रास कीते जानते लतानू इस विच होर सुधार करनली होर वी द्रिड संकल्प कर देता वो इन्ही निष्ठा ना लूर्दू से खरे सी के निष्चा ये निष्चा उदे जीवन दा अंग ही बन गई ते उन्हें फैसला कर लेया कि ओ दिलीब कुमार नू अपने शबद वापस लैनली मजबूर कर देगी ते देख दे होए के दिलीब कुमार पासों हरे एक शबद बहुत मुश्कल नाल कर वोना पैंदा सी एक काम मुकमल तोरत ये संबब नहीं सी इससे संदर अप्ची असी देख देयां के नौशाद नहीं मजरू सुल्तान पुरीदे लिखे होए उठाए जा उसके सितम गीतनों बार बार पढ़न लें लतानों आख्या जे तुसी उठाए जा उसके सितम रिकॉर्ड आज भी सुना तो तुसी देखोगी लताने इस विच निर्दोश उर्दूच तोड़ दिया दिल मेरा गाया है इनन दे नाल अंदाज विच नर्गिस होते फिल्माए गए दो गीत होर जमा करो मेरी लाडली ही मेरी लाडली ही बनी है कोई मेरी दिल में खुशी बन के आया तुसी देख सकते हो कि पहली ही फिलम लताने नौशाद नूंकिन परबावत किता हुएगा जे अंदाज दा सादान तेम परबाव मुकेश दी अवास्ट प्यानों दी सुरुते गाया गीत तु कहे अगर जीवन भर है ता इस फिल्म दी नर्गिस दी अंतेम तस्वीर लता दी अवास्ट गाय गाय गीत उठाए जा उसके सितम ते तोड दिया दिल मेरा ही हन जदों हाले अंदाज बाणी रही सी ता काटर दी मदू बाला मुकेश गीता कला कारां वाली दुलारी लही नौशाद ने जम शम्शाद दी अवास्ट चांद नी आई बनके प्यार हो साजना ते ना बोल पीपी मेरा रंग ना गवाल ऐसा नौशाद दी अवासे थी बहु नतीजा दुलारी दे खुबसूरत गीता मिच निकलिया जेडे मदू बाला दे ते गीता दे बोलांदा शिंगार बन गए जिमें के तकदीर जगा के आई हूं मुहबत हमारी जमाना हमारा ना वो हमसे जुदा होंगे ना उल्फत दिल से निकलेगी ऐ दिल तुझे कसम है आ शांदार अवास क्या शांदार वहाओ यहों लागदा सी जमें गीत लता नू देन तो पहला नौ शाद ने अपना संगीत कार बैटन शैद विच पिगो दिता हुए इना तो विवाद सी लता वलो दुलारी ले मुहम्मद रफीणल मिल के गाए गये दो दुगाने मिल-मिल के गाएंगे हुद्धे दिल यहाँ ते रात रंगी ली मस्त नजारे जिस्ट लता दा साधा कंट्रोल हुदे रे तजर्वे कार मुहम्मद रफीदे बराबट टो ते इस दलील नन क्या जा सकता है कि छे सोलो गीतां ते मुहम्मद रफी नाल गाई इना दो गीतां कारण दुलारी विट मुहम्मद रफी नो दूसरा स्थान में लिया सी पर अजया नहीं है रफी नो नशाद दी एक को एक पहाडी राग विट सुहानी रात डहल चुकी ही च उस तो पता लगया सी के अगले साला विट उस सुरांदे मामले विट लटा दा लगातार मेच बनदा होया विकास करेगा। जिस वेले रफी नौशाद दी मुख मर्दाना वास दे तौरते उबर रहा सी लगदा सी लताने उदी मुख जानाना वास दा स्थान हासल कर लिया है। नौशाद में अगली फिलम निर्देशक S.U. सनीनल रल के अपनी प्रोडक्शन बाबुल विच पिछल खुरी मोडा खा लिया। मन की बलम नहीं जानेंगा के सोच चुकी सी कि नौशाद दे रिकार्डिंग रूम दी पकी मेंबर बन चुकी। नौशाद ने उसे बाबल विच शम्शाद बेगम नू बहुत जोर शोर नल वापस लेयांग। शम्शाद इस्वेले तक पहला नाणो बदल चुकी सी। उन्हों कोई पुलेखा नहीं सी रह गया के उन्हों लता पासों किन्ने बड़े चालेंदा सामने। शम्शाद बाबुल विच एक चैंपियन वांगनी बीते चोड बाबुल का घर। ना सोचा था ये दिल लगाने से पहले जादू भरे नैनों में डोले जिया तेरी कसम धड़के मेरा दिल मुझको जवानी राम कसम न भाई। दे सोलो गीता मिच्ची कैर दीरवानी नै सी परी सगों तल्त महमूद नलगाए दो गाने मिलते ही आंखे दिल हुआ दे नाल नाल रफी ते तल्त नलगाए कोरस नदी के नारे साथ हमारे विच्वी जादू पार देता। बाबल जिदा फिल मंकन लाल मिस्तरी ने ने कमाल पर एटंग नल कीता सी दी पावुक सफलताने सुने आदेता के ना सिर्फ शम्शाद बेगमी नौशाद दे दाइरेच वापस आ रही है क्योंकि उन्हे लता नल किसी के दिल में रहना है फिर मुकाबला कीता सी सबूए इ स्वेच गजल नवाज तलत महबूद पहली वार नौशाद लेगा रहा सी तैल का मचादता सी जेडी गल सम्शाद हाले तक भी नहीं जान दी सी वे सी कि जित्थे पहला उत तरजीली तनी सी ते नौशाद उदी कमान सी उत्यों नशाद ने इस कमान चलता मंगेश कर दे र नौशाद दे और्केस्ट्रा विचा जाई साजन्दे जरूर होंगे जो तैनों इस्तरा दी गल बारे अगाह कर दे इस दे जो आप चे शम्शाद ने जड़ी गल कई वो रिकॉर्डिंग खेतर दी सब तो निविकली गल से उनने क्या नौशाद दे जिस गीत ले रिहरसल चाल रही होवे उसले और्केस्ट्रा केडा होएगा एदा पता ओदो तक नीसी लगदा जदो तक तुसी रिकॉर्डिंग रूम तक नहीं पहुंच जान्दे नौशाद साब ने मेरे नाल कदे भी और्केस्ट्रा समेथ रिहरसल नहीं कीती ओ बोलना दी रिहरसल ले मैनू अपने कार बिलोंदे जाद के और्केस्ट्रा दी नालो नाल केसी होर था रिहरसल हो रही हुंदे अज़े ही सूरत विच हरानी हुंदे के जदु गायक ते और्केस्ट्रा रिकॉर्डिंग ली कठे हुंदे सान तो उना विचाड़ी कदम मुकमल एक सुर्ता के में आजान जदु मैं मामला नौशाद नाल विचारियात होनां किया इगल हमेशा सपस्ट होंदी सी के गायक लता जारफी शम्शाद जा मुकेश रिहरसल लई ये थे मेरे कार दे संगीत कमरे चाओंदे सान तो उनु यकीन नहीं आएगा के मुकेश अंदाज विच दलीप कुमारली गायक गीत तू रहे मगर जीवन भर मैं गीत सुनाता जाओं दीरे हरसल लई तेई वारे थे आया ते वो शैर दे परले पास से माला बर हिल दे अपने निवासतों किसे मेंगी कार्च नहीं सो वो लोकल रेल रही आया सी अज़े तपस्या नाली इस तरहांदा संगीत इस त प्याना उते वो दे संगीत कमरेच रहरसल लई नई सी आऊंदे नशाद ने कया ये गाल शुरू तो इत्ते है सी कि समाजिक तौरते मैं पावें किन्नी वार लता दी कार जाओं पर हर एक प्रफेशनल रहरसल लई जिन्नी वारी भी मैं किसे गीत ले ठीक समझा वे थे मेर कार दे संगीत कमरेच रहेगी लता अपने मुटली सालां दोरा नशाद दी ये शर्त मन दी रहे उन्हों मननी ही पहनी सी क्योंकि उस दोर चो देख दी सी कि उधियां जुबलियां कारन उन्हों जादूई छो वड़ा संगीत कार किया जान्दा सी ते जिस्ट्रिबीटर त च captiv खड़े नॉषाद सुर्या दे नाल जानूई दे बगायर लगातार हिट दर हिट गाने देके नमियां पेरतां पारे या सी कार्टर दी दास्तांले नॉषाद व लूँhol मनते सौ हिट गाने जुबलियां जिथे हरेच सुर्या गाईक स्टार सी जिस्ट आया मेरे दिल म तो लेके नैनो में प्रीथ है तक दे गीच सान। वो थे काटर नौशाद दी मुजिकल पिक्चर्ज दी जदू सुरया तो बिना आई जिस विच नलनी जैन्त नाइका सी। ते जड़ी अंग्रेजी फिलम दी The Loves of Carman ते अधारत बनी। इस फिलम विच उही रोलने बारी वर्थ नेनेबायां सी। इस विचे लई शम्षाद बेगम दी तिखी अवास दी जरूरत सी। पर नौशाद नी लटा ते शम्षाद नू ब्राबर दा मौका देता। सो वो लटा दे नजरिये तो देखिया। बाबल दे मुकाबले ब्राबर ना नू वद मौका लटा फिर भी नौशाद ने इस पड़ा तक भी शम्शाद नू लेके अपनी चोन दा दाइरा खुला रख चड़िया से जदू वे चोने जब नैन मिले नैनो से लई लता ते शम्शाद नू इकठिया रख्या पर लारा लू लारा लू दा मूल अंग्रेजी फिलम दा परबाव जब नैन मिले नैनो से शम्शाद नू दिता नौ शाद ने बसिया के लारा लू लारा लू दा ये परबाव शम्शाद नू माईक तो तिन फोट पे पिछे खड़ा के भी हासल किता जा सकदा से मुकाबले च लता जे माइक दे बहुत नेडे भी खड़ी हुं दी तावी ये पर बाव सुनाई नहीं सी दिन दा संगीत दी पाशा च लता दी अवाज पिक कोलो है जिदे अर्थान के ये माइक्रोफोन उत्ते उत्ते हिट कर दी है जिते चाई दी हुं दी है इसलिए आज भी जेड़ी लोग रिकॉर्डिंग रूंच लता दी को होन दा मान हासल कर सकते हैं कुछ भी नहीं सुन सकते हैं जो कुछ जो आजकल गारी है और सुनन योग है जा नहीं ये बिलकुल वक्रा मसला है पर लता ने शमशाद नाल मुकाबले वेच जादू वेच नोशाद लई जो गायाओ सुनन लाइक सी बार बार सुनन लाइक सी क्योंके इस वेच लता दी मकमली अवाज गिन गिन तारे में हार गई रात को लोग प्यार की हूग जी नादान मुहबबत वाले वालों की ते उल्ज गया जिया मेरा मुरा नैनों के जल में दे बोल गारे सी लता दे गले दी लचक कमाल नौशाद दे संगीत दी बनतर वी कमाल लता दी अवाज दा शमशाद वलों जादूच गाय गाय गिता रूप की दुश्मन पापी दुनिया मारे मुह यक्षियां आज ठंडी अपे जोहरा बाई ते रफी नाल लेलो लेलो दो फूल लेलो नाल मुकाबला करो शमशाद इत्थी स्थाईरं दी है लता एक बुलंद सितारी वांग चमकन लीती आ रहे लता दी आवाज दे पंडार इन्ने विशाल सन के संगीत निर्देशे को स्पासों कुझ हूर तजर्बा करे लता वाज दे मामलेच पुर जब्द सी ते नमी गल करन ले ताहीं त्यार उन्दी सी जे संगीत निर्देशे कोनों जया करन ले उत्शाद करे उत्तों मुतब्दील करन दी कोशिश कदी नी सी कर दी एस लए रिकॉर्डिंग रूम तक रहर्सलां करके पंच कारण उल्ज गया जिया मुरा नैनों के जाल में नालेनी जयांतों ते ना फब्बमा बन गया सी लता दी अपनी अवास ते होर गाईकावां दी अवास विचाड़े एस विशेश फर्क बारे पता नी लता नू कदों एल्म होया हुए गीता रॉयवीता अपनियां सुराना उड़ सक दी सी जे संगीत कारोंनों बन के रखदा सी लता ली कोई सी माने सी ओ दिख परावली परी सी नाशाद ने देख्या क्यों दी सपार्ट सफाई तो नों नमी रूप देदन दी सी ये जान दे हुए कि लता संगीत दे मामलेच बहुत स्यानी सी मेरा विश्वास है क लता ने नौशाद वांगी ये मैसूस कर लिया सी क्यों तो नविच ओ चीज पा सक दिया जो होर कोई गायक नहीं कर सकदा पर उस वेले नौशाद ते होर संगीत कारां तो बहुत पर बावच सी ते अपनी मर्जी नहीं सी कर सक दी इदे नाली अपनी परतिबा कारन लता हि जेडा ये समझ सकदा के आशा लाही लंबियां तो नादी जरूरत है ते आशा नू लता वांग गौन ले कहना गल्त है रद के उ हेटलियां सो रहंट गौन समें वो दे रिस्थे रहन दी है लता ने ये थे बहुत चुस्ती तो काम लिया उन्हें फैसला की था कि गीता रा काबले नंबर एक बनन दी दौर च नहीं सी उस बावजो जही गायका सी जड़ी सर्ब काली सर्ब सम्रत ते जड़ी लोकां दे देलानू जितन दी सम्रता रखते सी गीता दी वक्री पहचान सी वैसे भी फिल्मांच बहुत सारे वेंप गीत वी चल दे संग जड़ी लता द जित्या जाए ता लता दा विचार सी के बाकी सारी केंप अपने आपी जित्त लए जानगे इस सदी दे अद तक नशाद दा इनना दबदबा सी नशाद दे केंप विचलता शम्राद लड़ाई नितन बोस्दी दिदार नल फेर शुरू हो गे तल्त मैं मोध ने एक बड़ी गलती करती सी के रिकॉर्डिंग पो पहला उन्हें उस लखनवी संगीत कार सामने सिगरिट पी लए जिस लए उन्हें बाबुल लए मेरा जीवन साथी बिचड़ गया गाया सी ते बाबुल च तल्त दलीब कुमार ली बहुत फिट बैठा सी फिर भी नौशाद ने दिदार ले उसे दिलीब कुमार ले तल्त दी था रफी नू लेके साबत कर देता कि उस सामने ए गलती करंदा की हैशर हुन्द है नर्गिस दलीब कुमार निम्मी अशोग कुमार दी फिल्म उन्नी सो कवंजाच लता ते रफी लेवी उन्नी एहम पढ़ गया लता ने देखिया कि उन्ना दे सांजे गीत बच्पन के दिन भूला ना देना तो लेके शमशाद पूरे फाम विट सी ते जिस पार दर्शता जिकर नौशाद ने किता सी और नर्गिस दे फिल्माए चमन में रहके वीराना विट साफ दिखाई देती पर लताए थे रफी देनाल देख लिया मैंने विच रफी नाल रालके कि ते वद असरदार सी बनस्पत शमशाद दे जी एम दुरानी नलगाई नजर फेरो नहम से दे देदार विच शमशाद दे असरदार शोद बावजूत लता नौशाद दे पर बावभेट लेजा मेरी दुआई लेजा तू कौन है मेरा कह दे बालम ते दुनिया ने तेरी दुनिया वाले सुख चैन हमारा चेन लिया विच भी खूबसूरत नहीं नाशाद ने मैना दस्या क्योंने नोट केता के दिदार नालता ने माईक दे नेडे तो नेडे रहके गौन दी के ऐल सेगल दी तकनीक नो अपनाओना शुरू कर लिया सी जिस्ते ना लता दी अवास्ट शम्षाद दे मुकाबले वदेरे स्वादला पांते नर्मी ओनी शुरू होगे जदके शम्षाद ले माईक दास्थान दूसरे नमबर ते सी क्योंकि ओ माईक तो किनी भी दूर के ओना होई वदी अवास्था तो और दिल विच्चों दी सी शम्षाद लता विचाले किना फर्क सी येदा अंते में इंत्यांता मैभूब दी आन विच्च कोरस नाल गाये सांजी गीतांच पया खेले रंग हमारे संग आज दिन रंगरंगीला आया ते गाउ तराने मन के जी आशाई दुलहन बन के जी विच्च शम्षाद तां पहला वांगी निभी पर लता ने वी नौशाद दी निगरानी हेट उधी रफ्तार नल गोणा से खलेया सी आन दे बाकी सारे गीतां चलता बाजी लागी सी ते जिते उन्हें निम्मी एंड कंपनी लई आज मेरे में सखी जो आज तक दा महान को रस गीत है विच शानदार कला पर दर्शन कीता ते फिलम दे थीम लई महत्ता पुरन तुमें खो दिया हमने पाने के बाद तेरी आई हो खेतों में मेरानी आई हो इंज लगदा सी के पहला भी सोने आ गया सी शाय देदा कारणी सी के इस समय तक उन्नी सो बवंजा हिंदोस्तानी संगीत विचों पंजाब्य दारंग चलना शुरू हो गया सी इस मौके ते आई बैजू बावरा जेने नौशाद दे संगी तेरफी दे गायन नौँ नवी सोर्ते रूप दे दता इदे नाली लता बैजू बावरा दे क्लासिकल थी इमबेच गौरी मीना कुमारी उत्ते उसे तरहीं फिट बैठे जेस तरह आपने इंगलंड दे अमरीका दे दोर्या समय सफैद दस्ताने उस उते फिट बैठ दे सन चेते रहे बेहतरीन अमरीकी च्यंगम खांदे हुई लता ने बैजू बावरा ले हिंदोस्तानी संगीत गाया सी लता दे पैरवीच गायी मोहे भूल गए सांवरिया मांड राग विच गायी बचपन की महबबत को बैरवी नाल रफी नाल गायी तू गंगा की मौज मै बस संथ ते पिलू फेर आए रफी नाल ही जूले में पवन के ने साबत कर देता के शमशाद विच इस तरह दे क्लासिकल गीत गौंडी समरता नहीं सी बैजू बावरा नाल शमशाद बेगम आखरकार पिछे रहनी जिवें कोई गायी दूर कोई गायी इस कोरस गीत विच वी लता ने मीना कुमारी ले किवें गाया उधी विशेश महत्ता सी बैजू बावरा नाल मीना कुमारी ते भारत पुईशन दोवें स्टार बन गए इस चो स्वेले नौशाद ने साडे संगीत नों क्लासिकल मोड देता जिस वेले विदेशी तो ना सिद्धियां चुकन दा इसले बैजू बावरा तो बाढ नौशाद ना सरफ मुहमist रफी तो बाढ किसे बारे नहीं सी सोच दा सो वो लता तो बाढ भाद भी किसे बारे नहीं सी सोच दा काटर दी दिवाना वर्गी गीतां पर इस सुरह यादी फिलम वेच वी लता दा गाया गीत तीर खाते जाएंगे शामन सी आन तक शमशाद बेगमे ही क्यांदी रही कि उसने बस नौशाद दी इक लड़ाई हारी है पर हुन नी सो बवंजा दे दुजे मद वेच बेजू बावरा दे आननाल शमशाद नू महसूस हो गया क्यों नौशाद दे मामले वेच लता कोल सारी जांगी हार गई है सिर्फ लता नू चिड़ाउन लई ओपी नईयर ने आर पार विच कभी आर कभी पार दे पंजाबी सुरवड़े गीत विच शमशाद नू लेया सी पर ओपी नईयर वल्लों लता उ तेस तरह दे कीते गए शमशाद दी वार असिद्दे ही रही लता ने आखरकार नौशाद दे केम्प नो जित लेया सी जिस केम्प विच उने इनी शक्तिशाली हो जाना सी के ओधी अपनी पैना आशातो बिना इस खोर कोई गाय का दाखल नहीं सी हो सकती ते दुहां दी अजारे दारी होने सी बैजु बावरा तो बाद ना शाद लता पासों बे तरीन गीत एसली गवास सक्या क्योंकि उन्हें पावक तोर तेस नल जुड़न दी कदी गल्ती नहीं कीती पावक सांज दाए सिलसला ही बहुत गलादा फैसला करदाए जदो तक सांच चल दी है ते दे चंगे सिट्टे निकल दी हान जदो अंगूर खटे हुन दी हान जेड़े के हरेक मानवी सबंदाची हुन दी हान संगीत कार विचला सिर्जुन हार बुरी तरा ने चोड़े आजांबे सी राम चंदर दे लता नाल सबंद दी ओपी नयर दे आशा नाल सबंद ये दी पुष्टी कार दे हान सच्चन दे बर्मन इसले ये ना लंबा समान चाल गय क्योंकि उना दी पावुक सांच नहीं बढ़ाई निश्चे ये अजडी बर्मन अपनी नरम बंगाली दिख दे बावजूद बहुत बेकिर्क पेशेवर संगीत कार सी की लता मंगेशकर वी बेकिर्क सी स्कीमी नहीं सी की इंदरा गांदी वी ऐसे तरा दी बेकिर्क सी असदाम नहीं सी ताकि लता मंगेश करन वे हाक नहीं सी कि उसाड़े गीत राज दी मार्गरेट बेट थैचरो वे मैं साथ संगी देखे तर सबंदत रहा हां ते मैं देखिया कि रवी शंकर जोड तोड़ दाना माहर सी कि अपने मेनत नाल हासल कीती जगा काइम रख सक्या मैं क्रिकिट देखे तर नाल से बंदत रहा हां ते जानतां के इस मामले में चुछ सुनील गाबस कर बे किर्क स्कीमी सी मैं फिलम संगी देखे तर चविचरियां ते जानतां के लता मंगेश कर जिनून निरमाता ते संगीत कर हाई कमांड के अगर दे सन उसे तरांदा परबा इंद्रा गांधी कांगरसियां उते रख दे से मैं मंगेश कर जारे दारी दे खेलाब लंबी दे सकत लड़ाई लड़ी जिस जारे दारी दे पहलो मैं समय समय सिरोजागर कर दा रहाँगा पर मैं इस सिट्टे उते पहुंचिया कि तुसी जिस वी किसे खेतर चोगो चोटी उते रहनली तो अड़ेच बेकिर की वाड़ी शक्ती जरूर होनी चाहिए लिए आशा पॉंसलेच ए गुण नहीं है इसलिए उलता दे दूसरी थाँ है गीत कितने गा चुकी हूँ इस सुखी जख के लिए आज रोने दो मुझे एक पल अपने भी लिए इस दे मुकाबले जे सी रामचंदर ने कदे मगरले सालांच अपने ठुमरी गाई हुंदी तुम क्या जाने तुम्हारी याद में हम कितना रोए ता लता दा जवाब हुंदा सी रोते रहे जिस लए शमशाद आए केना के गाई की खेतर चु चोटी ते पहुंचनली लता ने पहला सी रामचंदर नू अरतिया ते फिर नौशाद नू ठीक भी है ते ठीक नहीं भी जे करलता नौशाद दे रिकाडिंग रूंच पहुंच बनाई राक सकी ता ये उदी प्रतिबा कारन सी देखो के उन्हें नूतन पारत पूशन अभीनीत फिलम शबाच नौशादीतों वले गीतां जे में जानती बिसरत है सञ्या मर गए हम जीते जी जो गन बन जाओंगी मरना तेरी गले में ते मन की बीन मतवारी बाजे रफी नाल दो गाना विच किस तरां दे पाप पैदा कीते सञ्य उन्हा गीतां दी यवास चसी एन्ने गुम हो जानने सांके कोई भी ये नी सी कह सक दा कि लता सर्बच गायका नहीं है एमन सुवा लक्षमी वांग एन्नो विच गोणाओ दा सिखर दा टीचा सी परजया करनली लता नो फिल्मी गायका नहीं हुना पैणा सी पर लता दा विचार सी कि उन्हें नौशाद केम्प दे हुरां विच इन्नी सक्त मेहनत केती है कि उन्हों इस खेतर नू छड़ नी सकती शबाब तो बात दी लता दी नौशाद नाल संगीत सफनू से जी पिछाणियां जा सकते कि में उन्हें नौशाद दी उड़न को टोला चिक तो वद केक गीत गई मेरा सलाम ले जा मेरे संयाजी उतरेंगे पार हो हमारे दिल से ना जाना हाले दिल में क्या जानो ना रो दिल कहीं रोने से तकदीर बदलती है सितारों के मैफिल डूबा तारा उमीदों का सहारा ते घराया महमान उडन खटोला 1955 जानाल इस थाबत हो गया के नौशाद दी गीतांच लतादा मुकाबला करनवाली कोई गायका नहीं इसलाई नौशाद दी हरेक फिलम में चों लतादी हरेक गाने नू चेते करनदी जरूरत नहीं इना गीतां दी सूची दी हों तक जरूरत सी क्योंकि उडन खटोला तक नौशाद बिना शक नंबर एक सी उदा हेठा वालनों सफर उस वालनों बढ़ाए गए सब तो वड़ी फिलम दे संगीत नल शुरू होया मदर इंडिया इस फिलम चे मदर इंडिया दे तोर ते एक मील पत्थर बढ़ गई ते मौशाद वालनों उसले बढ़ाए गी दुनिया में हम आए हैं तो जीना ही पड़ेगा मीना ते उशा पैना नाल नगरी नगरी द्वारे द्वारे उ मेरे लाल आजा ते ओ जाने वाले जाओ न घर अपना छोड़ देश पार च मकबूल होये क्योंके मदर इंडिया कई सालां तो बन रही सी इसले नशाद दे कैम्पविट शम्षाद दी हाजरी हाले भी बिना इना वरगे गीतां च देखी जा सकती सी पी के घर आज प्यारी दुलन चली दुख भरे दिन भी तेरे बहिया गाडी वाले गाडी धीरे हां करे ते हुली आई रे कनहाई कुछ होर गाइकां दी सहायता नाल रालके गाए इना गीतां दी लोग प्रियता दे बावजूद एन इसी लागदा के शम्षाद बेगम फेरू बर सकेगी कि ते चुटी लता दे रूप विट समा उदे कोड़ों दी लंग या सी जे नर्गिस मदर इंडिया सी ता लता संगीत इंडिया सी असल विट सुवाल शम्षाद दे वापस ओन दा नई सी सुवाल ए सी के नौशाद अचन चेथ पिछांक यो तक क्या गया सी क्योंके चाईद आए सी के लता तो गूंबट नहीं कोलोंगी संग्या तेरे आगे मदर इंडिया ज कुम कुम ले नालों कुझ नमांग वोना एक पल नौशाद फिलम संसार दी चोटी उत्यसी दूजे पालोपी नहीं यर दी लेर ने फिलम संसार नू कलावे च लेलेया बैजू बावरा उनीसो बवंजा दे क्लासिकल संगीत तो बाद नौशाद वलों हर साल एक फिलम करन दे कीते गई फैसले दे मदर इंडिया उनीसो सत वंजा तक उल्टे नतीजे निकलने शुरू होगे क्योंके लता हुनोपी नईयर नू छड़ के बाकी दे सारे संगीत कारां तक पहुंच सक दी सी जबके नौशाद नू एक साल कीती जानवली एकको फिलम होते निर्बर रहना पेंदा से मदर इंडिया दे एक साल मगरों लता ने मैंनों दस्या के नौशाद साब कनफ्यूज हो गए हैं उस वेले तक नौशाद तक दिली दी लेर दे सामने एक गंबीर लड़ाई लड़ रहे सा लता ने क्या के नौशाद नूए गल समय नहीं आ रहे कि अपने संगीत की देन पर संगीत कार दे मांच संगीत बारे संधेस बंदी गल करन तो पहला लता ने नौशाद दी इस गल पर पूर सराना केती सी के महभूब दी अन्दास तो शुरू करके उन्हें लतानों पहुत उपर चुक्या सी मदर इंडिया दे रिलीज होन दे छेती मगरों लतानीक लेख्च नशाद दा शुक्रिया दा किता सी उन्हें लिख्या सी जिते गुलाम है दर्श्याम सुन्दर खेम चंद परकाश दे अनल विस्वास दे सी रामचंदर वी तो नाबनाउंच बहुत चुस्ती वर्त दे सान कदे कदे ता दसा मिन्टाची तो उन्तियार कर लेंदे सान उते नशाद अपनियात तो नाउते लंबी ते सक्त मेनत कर दे सान उस संगीत बणाउंदी हान हर पड़ाग ते तो नदे विर्वयांदा अध्यन कर दे हान उँ बोल वाल बहुत त्यान दे हान जे एक चोटे जे बोल बारे भी उन्हादी तसली नहीं हंदी तो उँ गीत लेखक नू सारी लाइनी बदलन लेकें दे हान इसलिए उएक गीत दी तो उन्तियार करंच करीब पंदरह दिन लेंदी हान उँ हर एक गीत दा संगीत बार बार लिख दे हान ते उन्ही देर तक लिख दे रहन दी हन जब तक उन्हादी तसली नहीं हो जान दी ते उस थिती मताबक बढ़ने जान दा नॉशाद दे संगीट दा कोई मुकाबला नी, जेकर गीत नवेकली किसंदा नहीं भी हुनदा, तावी ओदा संगीत इस्तरां दा त्यार कीता जानदा सी, के हुँ लास दे उत्षा बक्षदा सी। नोशाद नो सिर्फ संगीत दा ही नहीं, सब वो सबंदत होर के तरां दावी बहुत द्यान है, वो कहाणी, स्थिती, एडिटिंग, साउंड, संगीत, रिकॉर्डिंग दाध्यन कर दे हन, वो बहुत चंगी प्यानों गो जालें दे हन, पच्मी संगीत तो वाकफ अन, वो अर सार ते मेंडोलियन वेच जुगल बंदियां पेश केती हैं, उनाने एकाडियन, बीना, ब्रास, इंस्टुमेंट, डाफ ते वाइब्रोफोन नो वी वर्तना शुरू किता, साला दे अर्से दोरां न शाद ने अपने संगीत नो असरदार टंग नाल टाले आए, ते समेदे बीतर नालोन दा संगीत नमा बढ़के उब्रया है, शारदा ते रतं तो अनूलकडी तक उना दा काम विकास कीता है, अनूलकडी अनूखी अदा दोर चोनालग पगुही शैली बरकरार रखी, अनूखी अदा तो बाद उना दे संगीच फिर नवेकली तब दिली हुई, न नशाद दे संगीच सब तो नवेकली तब दिली सी, लता मंगेशकर नादी का गाईका दी शम्मूलियत, उपर जिना फिल्मा शारदा, रतं, अनूलगडी ते अनूखी अदादा जिकर, लता मंगेशकर ने केता हुना विचो किसे विच भी लता ने नहीं सी गाया, इस तर लिया, अन्दाज रही ही आखरकार नशाद लोकां दे संगीच सवाद दा प्रतिनित बने आ सी, इसले लता ने इस बारे जो लिखिया है, उस सही है, लता लिख दी है, नशाद दी संगीच कार देता और दे सफलता विच, उना वलो परशंस का वलो आनिया, चिठियां वल संगी तक पहल दा प्रक्टावा कर दे हैं, मैं बैजू बावरा विच नशाद दे संगीच तो हक्की बक्की रहागी से, उना दे पहले सारे संगीच राणो वक्री सी, हरेक स्थितिली के राग है, तोड़ी, देश, पुरिया, तनासरी, पैर्वी, दर्वारी, पैर्व, त बैजू बावरा दा संगीत बहुत सफल सी, जो दो नशाद नू गायक दी आवास दी पिच पता लग जान दी सी, तो फिर गायक दी समय बहुता तंग नहीं सन कर दे, लटा दी आवास दे सिखर नू समझण मगरू, नशाद ने लटा नू उसे तरही रिकार्डिंग रूम जो तजर्बे करन दे जिस तरह घूर गायका नू करन देंदा सी, क्योंकि उसलिए ये तजर्बा फिलम के तरदे सब तो तेज दमाग वलों की ताजा रहा सी, इस सब कासे कारण लटा जिस बैजू बावरा नू संगीत कार दी सब तो वड़ी सफलता कह रही है, उनू नश दी लंबे दौर विट सब तो वड़ी असफलता भी कह सकती से, बजू बावरा नाल नूशाद अज्यही क्लासिकल गुफाच फस गया, क्यों दे मांच अगलियां फिलमा बारे परम पुलेखा पैदा हो गया, इक जया पुलेखा जिनू लताने किनी खूबसूरती नालो द दस्या, की दित्ता जावे इस बारे नौशाद दे मांच फरम पैदा हो गया, इनी सो अठवनजा तो अठाट दे दोर्च नौशाद लेए, पहला नालो भी बेतर गया, सोनी महिवाल लेए, निमी खातर, तुमारे संग मैं भी चलूँगी, ते मेरा बिछडा यार मिला दे कोही नौर विच मीना कुमारी लिए क्या जिंदगी है, वो कैसा जहां है, ते दिल में बजे प्यार की शैनाईया, सन अफ इंडिया विच कुम कुम ले, चल दिये दे के गम, ते दिल के टुकडे हुए और जिगर लुट गया, गंगा जमनाच वजनती माला ले, दो हंसों क जोड़ा, ते ढूंडो ढूंडो रे साजना, मेरे महबूब चु साधना ले, मेरे महबूब तुझे, आते तेरे प्यार में दिल दार, लीडर विच वजनती माला ले, आज है प्यार का फैसला ऐसनम, दिल दिया दर्द लिया विच वही दार रहमान ले, फिर तेरी कहानी याद आई, पालकीच वहीदा रह्मान ले ही, दिल की कष्टी भवर में आई, आदमी विच उसे वहीदा रह्मान ले ही, कल के सपने आज भी आना, संगर्ष विच विजनती माला ले, मेरे पास आओ, ते साथी विच विजनती माला ले, मैं तू प्यार से तेरे पिया, इना व और खाल नजिसादा नहीं कहा हैं। जब और दिया फिल्बावा फेल हमाजाजा नहीं। जीवन दी सब तो बड़ी उचाई दस्दी है तो शुरू होया तेरा सिखर उस फिलम मुगले आजम ठोया जिस बारे नौशादा कहना है कि उसने बेहतरीन संगीत देता ते लता मंगेशकर ने बेहतरीन गाया यह चुकोई शक नहीं कि के आसफ दी मुगले आजम ना लता अपनी सिखर दे पहुंची जदो नशाद लता दे गाये खुदा निगे बान हो तुम्हारा विच रामलाल दी शेहनाई दी गल कर दा है जदो दस्दा है कि ये दिल की लगी कम क्या होगी विच हर एक अंत्रेच वक्री तो नहीं जदो गल कर दा है कि उसके में खुदा निगे बानू यमंच बन्या ते ये दिल की लगी जहजा बन्ती विच जदो दस्दा है कि कि में उन्हें बेकस पे करम की जिए विच के दार राग दी एक-एक सुर के में बनी ताके ए अनार कली मदू बाला होते सही टुक सके ता तुसी महसूस कर सकते हो के वेरवियां बारे उदी जिस आदत दी लता मंगेश करने सराना केती सी उही उदे खात में दा कारण बनी पर फिर लता दा एही विचार है के उदे उने मुगले आजम लई बहुत ज्यादा तुपस्या किती सी ताहे सब तो खुबसूरत आवाज सब तो खुबसूरत हेरवियन उते मुहबत के जूठी कहानी पे रुई मुहिपंगट पे नंदलाल छेड़ गए औरे ते प्यार किया तो डरना के आदे गी ताँच टुक सकी इस तो बाद की लता को उड़ कोई नुक्ता रह चांदा एक कैन लई के नौशाद नू पता नहीं सी लगदा क्यों की दे वे हाँ उसको लेक नुक्ता हो सकदा की लता नहीं कदे सोचे है के ये उदी कला मही सिखर सी जिस कारण नौशाद मांचे परम पैदा होया वो नौशाद नू इनना कुछ देन दी समरता रख दी सी के उनू समझने सी आरे के की करे तन्वार